जब आपका दिल कोई अच्छी सी चीज़ खाने को, मज़ेदार सी चीज़ खाने को चाहे तो मेरे तरीके से इस तरह से आप macaroni बनाइए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये किस तरह से मैंने तैयार की। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसके अंदर आधा कप घी का शामिल करेंगे। कुकिंग ऑयल या घी आप डालें, उसके अंदर चॉप किया हुआ लहसुन डालें और लहसुन को थोड़ा सा फ्राई करें। लहसुन का कलर चेंज नहीं करना, इसको हमने हल्का सा फ्राई करना है। लहसुन फ्राई करने के बाद इसके अंदर प्याज जाएगा। दरमियानी साइज़ का मैंने चॉप किया हुआ प्याज डाल दिया है। अब इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसको भी हल्का सा सौटे ही करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, कलर चेंज नहीं करेंगे इसके बाद इसके अंदर जूलियन कट चिकन जाएगा, जो मैंने मैरिनेट करके रखा हुआ था, सिरके के पानी में भिगो के रखा हुआ था इसे। इसको हम थोड़ी देर फ्राई करेंगे। इसका कलर चेंज होने तक इसको हम उलट पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। और साथ ही इसके अंदर हम थोड़ा सा वाइट पेपर, सोया सॉस, ये दोनों चीज़ें डाल के इसको हम मज़ीद फ्राई करेंगे। इसको फ्राई करने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि नमक इसके अंदर चला जाए। इसको फ्राई करते करते हमारा चिकन गल जाएगा। ये फ्राई के दौरान ही हमारा चिकन टेंडर हो जाएगा। ले लीजिए, ये हमारा चिकन गल गया। अब इसके अंदर शिमला मिर्च आएगी। शिमला मिर्च को भी हम फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा हमने इसको सॉफ्ट नहीं करना, इसको हमने क्रंची रहने देना, थोड़ा सा फ्राई करना है। अब इसके अंदर भी सोया सॉस का एक स्पून जाएगा। अब इसके अंदर बंद गोभी जो मैंने काट के रखी हुई थी वो इसके अंदर शामिल कर देंगे और बंद गोभी को भी थोड़ा सा पकाएंगे। अब इसके अंदर वाइट पेपर का एक चम्मच जाएगा, नमक जाएगा और सोया सॉस जाएगा। सब सब्जियों में हम सोया सॉस, नमक, पेपर वगैरह डाल के फ्राई करेंगे ताकि जायका इसके अंदर तक चला जाए। इन सब्जियों को थोड़ी देर फ्राई करेंगे। ज़्यादा इसको हमने फ्राई नहीं करना, इनको सॉफ्ट नहीं करना, तेज़ आंच पे थोड़ा सा फ्राई करना। इसके बाद मैंने ये सब्जियां बॉईल करके रखी हुई थी क्योंकि ये हार्ड होती हैं, आलू, मटर और गाजर। इसको भी इसी के अंदर डाल के हम फ्राई कर लेंगे और इसके अंदर भी सोया सॉस जाएगा। इसके बाद इसके अंदर चिली फ्लेक की एक चम्मच जाएगी। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ये सब्जियां हमारी अब रेडी हो गई हैं। इन सब्जियों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर हम नेक्स्ट स्टेप करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी किया करें और कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करके बताया करें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अब हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे, उसमें टू टेबल स्पून मैदे के डालेंगे और इसको थोड़ा सा भूनेंगे। मैदे को हमने जस्ट भूनना है, खुशबू आने तक। इसको हमने कलर चेंज नहीं करना, वाइट ही रहने देना है। अब ये भुन गया है, इसके अंदर अब हम दूध डालेंगे। दो से तीन कप इसके अंदर दूध जाएंगे और ये दूध थोड़ा थोड़ा करके हमने डालना है। थोड़ा सा डालते जाएंगे और इसके लम्स को ख़त्म करते जाएंगे। अगर एकदम से दूध डाल देंगे तो इसके लम्स बन जाएंगे और फिर वो ख़त्म नहीं होंगे। आहिस्ता आहिस्ता से अब इसके अंदर वाइट पेपर, सॉल्ट, ये दोनों चीज़ें डाल के चिली फ्लेक ये डाल के हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये हमारे वाइट वाइट सॉस तैयार है। अब इसके अंदर बॉयल की हुई macaroni डाल देंगे। Macroni को मैंने पहले से बॉयल करके रखा था और जो वेजिटेबल हमने रेडी की थी वो भी इसके ऊपर डाल देंगे। और अब इसके अंदर सोया सॉस के तकरीबन पाँच से छः टेबल स्पून इसके अंदर जाएंगे। सोया सॉस हम डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे वाइट सॉस में। तो लीजिए हमारी मज़ेदार सी macaroni white sauce pasta तैयार है। आप भी बनाइए और सर्दियों में गर्मा गर्म खाइए, इंजॉय कीजिए। बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसके अंदर केचप, मायोनीज़ का भी इजाफ़ा आप कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसके अंदर डाल लें टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए। चलिए डिश आउट करते हैं और मुझे इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।